हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Sandeep Kumar Gour और हम डिस्कस कर रहे हैं discrete mathematics के अंतर्गत graph theory पर। और अभी हम देख रहे हैं operations of graph, जिसमें हमने यूनियन और इंटरसेक्शन पर डिस्कस कर लिया है। और आज की वीडियो हम देखने वाले हैं sum of two graph. किसी किसी बुक में दोस्तों सम ऑपरेशन को ही Join Operation भी कहा गया है। आइए देखते हैं sum of two graph क्या होता है। If the graphs G1 and G2 such that vertex of G1 intersection vertex of G2 equal to null, then the sum G1 plus G2 is defined as the graph whose vertex set is vertex G1 plus vertex G2। देखिए, यदि हमारे पास दो graph दिए हुए हैं G1 और G2 और इनका हम सम करना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो दोनों ही जो graph है उनके वर्टेक्स यहाँ पे कॉमन नहीं होने चाहिए। ठीक है, एक भी वर्टेक्स आपके पास कॉमन नहीं होना चाहिए। और जो सम होता है उसको हम G1 plus G2 से डिनोट करेंगे। इसके लिए हम जो वर्टेक्स है उनको कंबाइन कर सकते हैं, जैसे कि G1 में जितने वर्टेक्स हैं और G2 में जितने वर्टेक्स हैं दोनों का टोटल यहाँ पर आएगा, जितने वर्टेक्स होंगे टोटल यहाँ पर आ जाएगा। And the edge set is consisting those edges which are in G1 and in G2 and the edges obtained by joining each vertex of G1 to each vertex of G2. That means दोनों graph के वर्टेक्स को हम यहाँ पे टोटल कर लेंगे और जो एज पहले से थी वह एज आ जाएंगी, लेकिन साथ में साथ नई एज आएंगी। नई एज किस तरह से आएंगी कि जो पहला graph दिया हुआ है उसके जितने वर्टेक्स है वो दूसरे graph के वर्टेक्स से कनेक्ट होंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास एक नया graph बनेगा। इसको एग्जाम्पल के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर एक graph दिया हुआ है G1 और दूसरा graph दिया हुआ है G2। पहले graph में जो वर्टेक्स दिए हुए हैं वो A और B है और दूसरे graph में जो वर्टेक्स दिए हुए हैं वह है A डैश, B डैश और C डैश दिए हुए हैं। मीन्स दोनों ही graph में वर्टेक्स कोई भी कॉमन नहीं है। अब इनका जो सम है वो किस तरह से होगा, तो पहले तो हम दोनों graph के वर्टेक्स बना लेते हैं। ये A है और ये B है और ये इसके एज है। साथ ही साथ दूसरा वो graph बना लेते हैं, तब ये A डैश है, B डैश है और C डैश है। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वर्टेक्स ऑफ G1 है कितने थे, दो थे, और वर्टेक्स ऑफ G2 कितने वर्टेक्स है, थ्री है। तब टू प्लस थ्री कितने होने चाहिए, फाइव वर्टेक्स हमारे पास होने चाहिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारे पास फाइव वर्टेक्स हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, अब एजेस जो पहले से एजेस हैं वह तो हमने यहाँ पे बना दी। अब जो नई एज है वो किस तरह से आएंगी कि पहले graph के सारे वर्टेक्स को इससे हमको कनेक्ट करना है। तो यदि यहाँ पे ए वर्टेक्स है तो ए वर्टेक्स को दूसरे graph के तीनों वर्टेक्स से आपको कनेक्ट करना है। ठीक है, इसी तरह जो सेकंड वर्टेक्स बी है उसको भी दूसरे graph के सभी वर्टेक्स से कनेक्ट करना है। ठीक, इस तरह से जो graph हमको मिलेगा ये कहलाएगा G1 plus G2।
ओके फ्रेंड्स, तो बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है sum of two graph का। आई होप कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.